yeh hai chahatein के आने वाले एपिसोड में दिखाया जाएगा कि रुद्राक्ष को Venky पर पूरा पूरा शक नहीं बल्कि यकीन हो चला है कि वो सबसे झूठ बोल रहा है, वो सही हो गया है, उसके बावजूद भी वो ये राज सबसे छुपा रहा है। इसीलिए इस बात को कंफर्म करने के लिए रुद्राक्ष Venky के डॉक्टर को कॉल करेगा और डॉक्टर से कहेगा कि मुझे आपसे Venky के बारे में कुछ बात करनी है। डॉक्टर कहती आएगी नज़र कि ठीक है, आप कल मेरे हॉस्पिटल आ जाइए, वहीं मिल कर के हम सारी बात कर लेते हैं। तभी यहाँ पर Preesha rudraksh की बातें फ़ोन पर सुन लेती है और वो उससे कहती है कि तुम डॉक्टर राधा से क्या बात कर रहे थे। रुद्राक्ष यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा शौक में आ जाता है, लेकिन वो Preesha को कुछ बताता नहीं। उधर दिखाया जाएगा कि जो डॉक्टर राधा हैं वो अपने इंचार्ज से कहेंगे कि आप ज़रा वेंकटेश्वर की फ़ाइल ला कर दीजिए और रुद्राक्ष के हाथ में उसकी मेडिकल रिपोर्ट लग जाती है, जिसे देखकर उसके होश उड़ जाते हैं। अब जिस तरीके से रुद्राक्ष एंटर होता है खुराना हाउस में, वो ये कहता हुआ नज़र आता है कि अब मैं तुम्हारा सच सबको बताऊंगा Venky, आखिर तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, इसका जवाब अब तुम्हें देना ही होगा। और Venky के हाथ में कुछ भी नहीं रहने वाला है, क्योंकि जब वो रुद्राक्ष को रिपोर्ट के साथ देखेगा उसके भी होश उड़ जाएंगे। अब ऐसे में देखना होगा काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प कि आखिर Venky का सच घर वालों के सामने क्या वाकई में आ जाएगा या फिर इस बार फिर हर बार की तरह Venky रुद्राक्ष को झूठा साबित कर देने वाला है। वह ऐसी मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।